हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल जानी talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, Traffic inspector से संबंधित ये हमारी क्लास फोर्टीन रहेंगी। इससे पहले की तेरह क्लासेज अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, Traffic inspector के नाम से होगी। और दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 25 से ज़्यादा बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो Hpssc exam में बार बार रिपीट करता है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के। पहला प्रश्न है दोस्तों, Banabhatta was the court poet of which emperor. Banabhatta किस राजा के दरबारी कवि थे? दोस्तों जो बाणभट्ट थे वो हर्षवर्धन के राजदरबारी कवि थे, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों बाणभट्ट की प्रसिद्ध रचना है, उसका नाम है कादम्बरी। अगला जो प्रश्न है, Malik Kafur was a trusted general of. Malik Kafur एक विश्वसनीय सेनापति था। तो दोस्तों जो मलिक काफूर था वो अलाउद्दीन खिलजी का एक विश्वसनीय सेनापति था। इसका ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों मलिक काफूर को हज़ार दिनारी भी कहा जाता था क्योंकि उसे हज़ार दिनार में खरीदा गया था। दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला प्रश्न है, When did the first Indian National Congress meet in Bombay? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली सभा बॉम्बे में कब हुई थी? तो दोस्तों ये हुई थी अठारह सौ पचासी में। जो पहली भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सभा है वो अठारह सौ पचासी में बॉम्बे में हुई थी, जो कि पुणे में होनी थी, पर वहाँ पर प्लेग बीमारी के कारण बॉम्बे बॉम्बे में हुई थी, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। अगला जो प्रश्न है, forest research institute is located at. तो दोस्तों जो फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो है उत्तराखंड के देहरादून में। इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, the largest wheat producing state of India is. तो दोस्तों भारत में सर्वाधिक जो गेहूं है वो उत्तर प्रदेश राज्य में पैदा होती है, तो ऑप्शन सी जो है इसका सही रहेगा। और प्रति हेक्टेयर के उत्पादन के हिसाब से पंजाब आता है, इसका ऑप्शन सी सही रहेगा। अगला प्रश्न है, the Siachen glacier is located in. तो दोस्तों जो सियाचिन ग्लेशियर है वो आपके कश्मीर में है, तो इसका जो ऑप्शन डी होगा वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, हैली पुछल तारा की अवधि कितनी है? हैलिस कॉमेट है ये पीरियड ऑफ। तो दोस्तों जो हैली पुछल तारा है वो प्रत्येक छिहत्तर वर्षों के बाद दिखाई देता है, तो इसका जो ऑप्शन बी है वो सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, the science which deals with the study of insects is known as. तो दोस्तों वह विज्ञान जिसमें कीटों का अध्ययन किया जाता है उसको एंटोमोलॉजी कहा जाता है, तो इसका जो ऑप्शन सी होगा वो सही हो जाएगा। माइकोलॉजी में दोस्तों शैवालों का अध्ययन किया जाता है, और जो सॉरी माइकोलॉजी में जो कवक होते हैं फंजाई उनका अध्ययन किया जाता है, और फाइकोलॉजी में जो एल्गी शैवाल होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है। अगला जो प्रश्न है, pain relieving drugs are known as. तो दर्द विमोचक औषधियाँ एनाल्जेसिक्स कहलाती हैं। तो इसका जो ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा, एनाल्जेसिक्स। अगला जो प्रश्न है, hydrogen bomb is based on. तो दोस्तों जो हाइड्रोजन बम होता है वो नाभिकीय संलयन पर आधारित होता है, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों जो परमाणु बम होता है वो न्यूक्लियर फ्यूजन पर आधारित होता है, यानी कि नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है नीति आयोग इज ए. तो दोस्तों आपको बताना है नीति आयोग क्या है। तो दोस्तों नीति आयोग जो है वो एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या फिर एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ना ना वो एक स्टैचुरी बॉडी है और ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अगला जो प्रश्न है, finance commission is constituted under which article of constitution of India. दोस्तों जो वित्त आयोग है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत इसका गठन किया गया है, तो इसका जो ऑप्शन ए होगा वो सही हो जाएगा। दोस्तों अगला जो है रजनी का प्रश्न है, इसको रहने देते हैं। अगला प्रश्न है, ये हिमाचल जीके के प्रश्न शुरू हुए हैं। Taples Tandi is located in which district of HP. Sthal Tandi Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? दोस्तों जो स्थल तांदी है वो हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में है, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों जो स्थल तांदी है वहाँ पर चंद्रा और भागा नाम जो नदियाँ हैं वहाँ पर मिलकर चिनाब नदी का निर्माण करती हैं। अगला जो प्रश्न है, Pauri festival is held at. दोस्तों जो पौड़ी त्यौहार होता है वो आपको पता है लाहौल स्पीति में मनाया जाता है, लेकिन लाहौल स्पीति के भी विशेष जगह मनाया जाता है, त्रिलोकीनाथ मंदिर कोकसर। आप अपने ऑप्शन के हिसाब से सही कर सकते हैं, इसका ऑप्शन सी सही रहने वाला है। अगला प्रश्न है, वाइल्ड फ्लावर हॉल किसका निवास था? तो दोस्तों जो वाइल्ड फ्लावर हॉल था वह लॉर्ड किचनर का निवास स्थान था, तो इसका जो ऑप्शन बी है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों आपको बताना है कमेंट में कि जो लॉर्ड एल्गिन थे वो शिमला कब आए थे। अगला जो प्रश्न है, सॉरी धर्मशाला कब आए थे? जो लॉर्ड एल्गिन थे वो धर्मशाला कब आए थे? अगला जो प्रश्न है, which town is situated on the bank of river Ravi. कौन सा नगर रावी नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों जो चंबा नगर है वह रावी नदी के किनारे बसा हुआ है, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, where was the capital of Maharaja Sansar Chand. Maharaja Sansar Chand की राजधानी कहाँ थी? तो दोस्तों जो महाराजा संसार चंद थे उनकी राजधानी सुजानपुर में थी, इसका ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। दोस्तों जो महाराजा संसार चंद थे आपको पता होगा कांगड़ा के प्रसिद्ध राजा थे। अगला जो प्रश्न है, द बुक बिलासपुर की कहानी वाज रिटन बाय। तो दोस्तों जो बिलासपुर की कहानी पुस्तक है वो अक्षर सिंह के द्वारा लिखी गई है, ऑप्शन ए जो है इसका सही रहने वाला है। अगला जो प्रश्न है, the sun temple is at. तो दोस्तों जो सूर्य मंदिर है वो शिमला के नीरथ में स्थित है, तो इसका जो ऑप्शन डी है वो सही हो जाएगा, नीरथ। अगला जो प्रश्न है, रेणुका संबंधित है? रेणुका इज एसोसिएटेड विद. तो दोस्तों जो रेणुका है वो परशुराम से संबंधित है, इसका ऑप्शन सी सही रहेगा। रेणुका जो थी वो परशुराम जी की माता थी। अगला जो प्रश्न है, Wazir Ram Singh belong to the princely state. तो दोस्तों जो वजीर राम सिंह पठानिया थे वो नूरपुर रियासत से संबंधित थे, इसका ऑप्शन सी सही रहेगा। और इनको आपको पता है रियासत से बर्खास्त कर दिया था, यानी कि निर्वासित कर दिया था, किसी अन्य देश भेज दिया गया था, सिंगापुर। अगला जो प्रश्न है, the fair of Baba Bhadbhag Singh is held in the district of. तो जो बाबा भड़भाग सिंह का मेला है दोस्तों वो ऊना जिले में मनाया जाता है। ऑप्शन डी जो है इसका सही रहने वाला है। अगला जो प्रश्न है, the place of 84 temples is. तो दोस्तों चौरासी मंदिरों का स्थल है। तो दोस्तों चौरासी मंदिरों का जो स्थल है वो भरमौर में है। ऑप्शन ए जो है इसका सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. God bless you all.